गेकोज गारजज हेलो दोस्तों, गेकोज गारजज में आपका स्वागत है आज काफी कीचन है, तो हम अपना कार वाश रेडी कर रहे है वो देखो, बेबी ट्रक आ रहा है साफ होने के लिए हेलो बेबी ट्रक, मुझे पता है तुम यहाँ क्यों आए हो स्प्लेश, स्प्लैश एंड स्प्लोश, चालू करो गेकोज कार वाश हम, ये तो सही नहीं है, तुम अभी भी कीचर से भरे हो ओ अच्छा, हमने इसमें साबुन डाला ही नहीं बिना साबुन के चमकती हुई सफाई नहीं मिल सकती अब साबुन उपर तक भर चुका है, अब सारी मिट्टी धुल जाएगी अजीब बात है, रोलर से तो धुलाई अच्छे से हो जानी चाहिए थी अहा, अब समझाया, बेबी ट्रक इतना चोटा है कि रोलर्स उस तक पहुँच ही नहीं पा रहे हुरे, कालवाश ने काम कर दिया और बेबी ट्रक बिलकुल साफ सुत्रा हो गया है, तो आज के लिए बस इतना ही, बाई हेलो दोस्तों, आज ग्रीन का बिर्थ डे है और हम एक बीच पार्टी की तयारी कर रहे है अराम से ये हीलियम के बलून्स है, इसलिए ये उड़ते है सब कुछ तयार है, हम बस फियोना फायर ट्रक का इंतजार कर रहे हैं केक लाने के लिए ध्यान से फियोना, आगे मत आओ, आगे गीली रेथ है जल्दी करो, हाइट आइड आ रहा है हम तुम्हे बाहर निकाल लेंगे फियोना हम सारे बलून से फियोना को लिफ्ट कर सकते हैं जानता हूं तुम्हे बलून्स अच्छे लगते हैं, पर फियोना को उनकी ज़रूरत है हमें दे दो प्लीज काम बन गया, काम बन गया ओ-ओ, कुछ जादा ही उपर हो गया वो उड़कर दूर जा रही है समझ गया चलो, चलो मैं केरिकल्स बहुत अच्छे मेकैनिकल्स देखो, पाटी के और महमान भी आ गए आप सब के आने से खुशी हुई बलून्स देने के लिए शुक्रिया ग्रीन एंड हैपी बर्द्दे टू यू हुरे हेलो दोस्तो, गेको उस गैरिज में आपका स्वागत है आज का दिन एकदम शान्त है इसलिए हम गैरिज की सफाई कर रहे है हां, ये अजीब सी आवाज कैसी है अरे बॉबी दा बस तुम्हारी तवियत कुछ ठीक नहीं लग रही आजाओ, देखते हैं तुम्हें क्या हुआ है अरे बापरे, बॉबी की तवियत बहुत ही खराब है चलो देखते हैं कि क्या किया जाए शायद तुम्हारे रेडियेटर को पानी की ज़रूरत है चलो जाओ, मेकैनिकल्स आओ, नई, ये तो सही नहीं है एक मिनट रुको आहा, वेचारे बॉबी का ओईल लीक हो रहा है ओईल से इंजन बिल्कुल ठीक तरह से चलता है हम इसे ठीक कर सकते है हमें लीकेज की जगा पता चल गई है तुम्हारे पाइप से ओईल लीक हो रहा है ग्रीन छेट को बंद कर देगा अच्छी तरहा पाइप को वेल्ट करके और प्लास्टर तुम्हारे आउची को साफ रखेगा हुरे, वेल ड़न ब्लू, वेल ड़न ग्री अब कैसा लग रहा है बॉबी एक और हैपी कस्टमर तो आज के लिए बस इतना ही अगली बार फिर मिलेंगे ग्यक्यूस गैरेज में बाई ओ मगेनिकल देखो, ये है ट्रक फैमली गुड बॉर्निंग एवरिवन ये बहुत अच्छी नाव है बेबी ड्रक जो तुमने बनाई है ओ नहीं, एक टायर ये बेबी की नाव की तरफ आ रहा है, देखो थेंक्स मामा, अब हम इस चायर को रिसाइकल करते हैं हे, देखो, इतना कच्रा हम, ये सारा कच्रा उपर की तरफ से आ रहा है चलो चले तुम ये ही रुखो येलो, नाव की रक्षा करो इतना ज़्यादा कच्रा, आखिर ये कौन कर रहा है मिस्टर वीजल, ये क्या कर रहे हैं? गैको, मैं अपने सारे कच्रे से पीछा शोड़ा रहा हूँ इसके टायर फस गए तुम्हें नदी में कच्रा नहीं डालना चाहिए, मिस्टर वीजल ओ, नहीं, वो बेबी ट्रक और बोट की तरफ सीधा जा रहा है आपको नदी में कच्रा नहीं फैकना चाहिए, ये नदी को गंदा कर देता है आप बेबी ट्रक की बोट को लगभग बरबात करने वाले थे एक बोट? मैं तब से बोट से नहीं खिला जब मैं छोटा वीजल था मेरे पास एक आइडिया है, हम इस कच्रे को रिसाइकल करते हैं पुरानी चीजों से चमकदार नई चीजे बनाए, मैं आपको दिखाता हूँ पता का फैराओ, देखो यह अच्छा जहाज आ रहा है वीजल की बोट आगे बड़ो, यह बहुत मज़ेदार है नदी एक बार फिर साफ हो गई है, दुबारा मिलते हैं, बाई यह अच्छी खुश्वुक क्या है जी हाँ, हर ग्रहक के लिए एक फ्री कबाब इससे मुझे और ग्रहक जरूर मिलेंगे, तुम अंदर जाओ एरिक जल्दी सिपको कुछ जल रहा है क्या पता नहीं इसको अब क्या हो गया नहीं, मेरी खुबसूरत बार्बीक्यू फ्योना फायर ट्रॉक, यह आग लग गई है यह आज कैसी जल्दी से उसाग को बुझाते हैं जाओ, जाओ, मेकेनिकल्स बचाओ, बचाओ, जल्दी करो यह क्या क्या माफ करना पाइप उतनी दूर नहीं पहुचेगा अच्छा आइडिया है फ्योना आव फायर एक्स्टिंग्यूशर का इस्तमाल करें मैंने पकड़ डिया शुक्र है, सब सही सलामत है सभी ने अच्छा काम किया जल्दी मिलते हैं, बाइप प्योना फायर ट्रक आखिर बात क्या है तुम्हारी होस काम नहीं कर रही है चलो देखते हैं तुम फिक्र मत करो फ्योना, हम तुमें जल्दी ठीक कर देंगे मैं अपना रिंच लेके आता हूँ तुमें अच्छारों कर देंगे हाँ आप देखते हुआ तुमें जल्दी क्या? क्या? कम ओन मेकानिकल्स मेरी मदद करो, प्लीज ही ओप ओप तुम ठीक तो हो ना येलो फेर, मुझे लगता है अब तुम ठीक हो गए हो गैको उस गैरेज में आने के लिए धन्यवाद फियो ना बाइ थेंक्स रेड आज बहुत ज्यादा गर्मी है उधर देखो बेबी और मा पिकनिक लिए जा रहे है लेकिन बेबी कुछ ठीक नहीं लग रहा है चलो बेबी ट्रक आओ तुमको देखते हैं पता लगाते हैं क्या गड़बड है ओ तो ये प्रोब्लम है तुम बहुत गरम हो गए हो मकेनिकल जल्दी थोड़ा पानी लिकर आओ तुमने ठीक तरा से पानी नहीं पिया है है ना बेबी जब बहुत ज़्यादा गर्मी हो तो हमें धेर सारा पानी पीना चाहिए अब बैतर है पर मेरे खयाल से तुम अभी भी गरम हो अहां समझा गया कारवाश के टेंपरेचर को बहुत ठंडा कर दो रेड ही ही चलो अंदर जाओ बेबी ट्रक अब ठंडा होने का समय है अब सब ठीक है अब तुम पिकनिक पर जा सकते हो तुम्हारा समय अच्छा गुजरे बाइ हेलो एविवण मैं गेको हूँ आज का दिन हमारे लिए बहुत खास है आज हमारे गैरेज में बेबी ट्रक पहली बार आ रहा है इसलिए हम उसको आज एक स्पेशल गेको वेलकम देने वाले है हेलो बेबी ट्रक तुम घबरा क्यू रहे हो कोई बात नहीं तुम सुरक्षित हाथों में हो है ना मेकैनिकल्स बेबी ट्रक रुको हमने बेबी ट्रक को डरा दिया चिंता मत कीजे ममी ट्रक हम उसे ढूर लेंगे जल्दी मकैनिकल्स हमें बेबी ट्रक को ढूरना होगा हम् बिचारा बेबी ट्रक पता नहीं वो कहां है क्या तुम छुप रहे हो बेबी ट्रक क्या तुम घबरा रहे हो तुम्हें पता है मैं भी क्योंकि तुम्हारा गैरेज में पहला दिन है इसलिए हम तुम्हारा ये दिन स्पेशल बनाना चाहते थे I'm sorry अगर तुम्हें डरा दिया पर मेरा वादा है हम तुम्हारा बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे अब तो ठीक है ना गैराज अपने दर्वाजे खोलो बेबी ट्रक को हमारी मदद की जरूरत है तुम्हारा दिन अच्छा बीते बेबी ट्रक तुम बहुत बहादुर हो यो वेलकम बेबी ट्रक गैको के गैरेज में आने के लिए अब सभी का शुक्रिया बाई ब्लू ब्लू तुम कहा हो हम हेलो दोस्तों आज हम बाहर काम कर रहे हैं क्योंकि फियोना की सीड़ी फस गई है और वो बहुत उंची है ओ हमें तुम्हारे टायर भी चेक करने होंगे फियोना ओ ब्लू क्या कोई कार जैक लेके आएगा प्लीज बहुत अच्छे रेड मैं रिंच लेके आता हूँ बाउंसिंग बॉक्स फिक्र मत करो रेड हम तुम्हें नीचे उतार लेंगे ग्रीन यलो एक चादर लेके आओ मेरे पास एक आइडिया है रेड जब मैं कहूं कूच जाओ तो कूच जाना ठीक है कूच जाओ ब्लू वक्त है तुम्हारा हीरो बनने का तयार हो ब्लू त्री टू वन गो डरो मत हम तुम्हें पकड लेंगे फियू तुम्हें अच्छा काम किया ब्लू हुर्य ब्लू है हीरो चलो सुपर मेकैनिकल फियूना की सर्विस खातम करते है आपसे फिर मिलेंगे बाई हेलो दोस्तो आज काफी बिजी दिन है बेबी ट्रक और मैक्स दा मॉन्स्टर ट्रक का टायर बदलना है लेकिन मैक्स है कहाँ ओ हेलो मैक्स चलो चलो मेकैनिकल्स यलो नहीं यलो का सर दीवार से लग गया अब जिम्मेदारी तुम्हारी है रड और ब्लू लगता है गरवर हो गई जल्दी आओ यलो लगता है टायर्स के अदला बदली हो गई कोई बात नहीं गलतिया हम सबसे होती हैं हमें बस टायर्स वापस लगाने हैं ओ फिक्र मत करो मैक्स ये जल्दी ठीक हो जाएगा यक बेबी ट्रक जानता हूं तुम्हें मज़ा आ रहा है लेकिन वो मैक्स के टायर्स हैं तो हमें उन्हें वापस करना है ओ बहुत अच्छे बेबी ट्रक बहुत जरूरी है चीजों को लेने के बाद उन्हें वापस करना आपसे फिर मिलेंगे बाई तुमने सही कहा ग्रीन वहाँ आग लगी है ऐसा लग रहा है फियोना फायर ट्रक आ रही है ओ नहीं मम्मी और बेबी ट्रक साथ में रेसिंग कर रहे हैं और फियोना का सायरन उन्हें सुना ही नहीं दे रहा फियोना लगता है तुमें एक तेज आवाज वाला सायरन लगाना होगा चलो मेकैनिकल्स चलो फियोना का नया सायरन लगाते हैं हाँ ऐसे ही बस हमें एक अच्छी सिन्नी नौ आवाज चाहिए काम हो गया शुरू हो जाओ फियोना ये तो ठीक नहीं है ये तो डोर बेल की आवाज है फिर से ट्राई करते है अरे ये तो डाइनोसौर की आवाज है हमें चाहिए नीनौ हाँ ये नीनौ है पर इसकी आवाज तेज होनी चाहिए हम्ट्राफिक में हमें तेज आवाज चाहिए येलो सायरन की आवाज तेज करो ताकि वो सुनाई दे अब आई ना नीनो की तेज आवाज बाई फियोना, गैकोस गैरेज में आने के लिए शुक्रिया हेलो दोस्तो, गैकोस गैरेज में आपका स्वागत है आज हम बॉबी दबस का चेक अप कर रहे हैं बस हो नहीं वाला है रुको, मेकानिकल्स, मैं अभी भी बस के ऊपर हूँ बॉबी, बॉबी, ओ डियर, वो मुझे सुन नहीं सकता मेकानिकल्स, जल्दी करो, मुझे यहां से निकालो वो देखो, सामने एक ब्रिज है वो बॉबी तो बहुत तेज़ जा रहा है अरे वो देखो, एक उचा ब्रिज यही सही वक्त है मेकानिकल्स, अगर मैं इसे पकड सकूँ चूट गया, अब क्या करूँ बहुत अच्छे येलो, तुमने मुझे बचा लिया कोई बात नहीं बॉबी, तुमें मालूम नहीं था और किसी को चोट भी नहीं लगी मदद के लिए शुक्रिया मेकानिकल्स मैं तुम्हारे बिना क्या करता बाई येलो एरिक, अब तो ठीक है न ये क्या था ओ ये तो मैक्स दा मॉन्स्टर ट्रक है उसे यहां नहीं खेलना चाहिए कंस्ट्रक्शन की जगा सुरक्षित नहीं है देखो मैक्स कितना नुक्सान कर रहा है ओ नहीं मैक्स का फ्यूल खत्म हो गया हमें उसे निकालना होगा इससे पहले की कॉंक्रीट सूख जाए जाओ मेकैनिकल्स जल्दी से पेट्रोल लेके आओ ओ डियर ये कॉंक्रीट तो बहुत जल्द सूखने वाला है समझ नहीं आता अब हम ये पेट्रोल मैक्स तक कैसे पहुचाएंगे एरिक ने एक ब्रिज बना दिया कॉंक्रीट सूख नहीं वाला है चलो मैक्स चलो लगता है मैक्स को उसका सबक मिल गया फैंक्स एरिक तुमने अच्छा काम किया अगली बार फिर मिलेंगे बाई गयक्स गैरिज में आपका स्वागत है आज कितना सुहाना दिन है इसलिए रेड चट पर जा रहा है वो वहाँ जाकर हमारे नए सोलर पैनल की फिटिंग करेगा ये सूरज की उर्जा को सोख लेंगे और इसे पूरे गैरेज के लिए बिजली में बदल देंगे हेलो बॉबी वोओ ये तुम्हें क्या हुआ बहुत गंदे दिख रहे हो हमने तो कल ही तुम्हारी सफाई की थी कोई बात नहीं स्प्लिश स्प्लैश ब्लॉश एक्टिविट करो गैको स्कार वाश हो गई सफाई अब तुम चलने के लिए तैयार हो बॉबी हाँ ओ-ओ तुम तो फिर से गंदे हो गए आखिर ऐसा क्यों हो रहा है लगता है तुम्हारी सफाई हाथों से करनी होगी लो हो गए साफ तुम अपने रूट पर जा सकते हो बॉबी अच्छा इसलिए तुम गंदे हो रहे हो तुम्हारा पुराना पेट्रोल एंजिन क्या तुम्हें एक नया और साफ सुत्रा एलेक्ट्रिक एंजिन चाहिए बॉबी? हाँ? सोलर पैनल्स तैयार हैं? सोलर पैनल्स सूरट से उर्जा लेते हैं और बॉबी को चलने के लिए क्लीन पावर देते हैं हुरे! तो आप सबसे फिर मिलेंगे दोस्तों गैकोस गैरेज में ये तो मम्मी ट्रक और बेबी ट्रक हैं आप दोनों यहां क्या कर रहे हैं? सुरंग ब्लॉक है और आप जा नहीं सकते? मैं एक बार देखता हूँ ओ, सुरंग देह गई है यहां से भी टेह गई हम तो अंदर फस गए फिक्र मत करो मेरे पास मेरी टूल किट है हमेसे बड़ी टूल किट चाहिए इस चटान को तो टिली भी नहीं हटा पा रहा अब हम यहां से बाहर कैसे निकलेंगे? इस बाहर किवपे है अब क्वाव इस बाहर किवपे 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 किवप आप में इतनी ताकत है मम्मी ट्रक ने हमारी जान बचाई मैं एरिक दी एक्सकेवेटर से कह दूंगा कि वो ये सारे पत्थर हटा दे और ज्यादा फन और एडवेंचर के लिए आपसे फिर मिलेंगे गेको उस गैरिज में हेलो दोस्तों मैं हूं गेको आज का दिन बहुत ही तो मैंने सोचा थोड़े पक्षियों को ही देख लूँ अरे देखो वो दोनों जुड़वा भाई बैरी और कैरी अरे नहीं बैरी तालाव में गिर गया जल्दी मेकैनिकल्स हमें उसकी मदद करनी है चलो चलो टिली टो ट्रक घबराओ मत बैरी हम तुम्हें जल्दी महा से निकाल लेंगे ब्लू चलो तुम्हें चेक करते हैं अजीब बात है तुम्हारा इंजिन चल नहीं रहा कैरी बैरी को खुश करने के लिए आया है कितना प्यारा है मुझे लगी रहा था कुछ तो गड़बड है ये मचली जरूर बैरी के एक्जास्ट में फस गई थी इसलिए इसका इंजिन नहीं चल रहा था कितना अच्छा होता है जब आपके दोस्त आपसे मिलने आते हैं इससे आप जल्द ही ठीक भी हो जाते हो मचली भी अपने घर सुरक्षित पहुँच गई उसके दोस्तों को चिंता हो रही होगी खेर अंत भला तो सब भला आपसे फिर मुलाकात होगी बाई हेलो दोस्तों मैं हूँ गेको और हम जा रहे हैं अपने घर वो तो बेबी ट्रक है क्या हुआ बेबी ट्रक्षित क्या तुम्हारा डमी खो गया परिशान मत हो हम उसे ढूण निकालेंगे चलो चलो मेक्यानिकल उन लाल फूलों के आसपास ढूणो तुम्हे कुछ दिखाई दिया उन हरी जाडियों में देखो क्या कुछ दिखाई दिया वो जरूर यहीं कहें होगा तुम्हे कुछ दिखाई दिखाई मुझे तुम्हारा डमी कहीं दिख नहीं रहा ब्लू शापाश तुमने ढूंड ही लिया ये लो बेबी ड्रक अंत भला तो सब भला मदद के लिए शुक्रिया दोस्तों बाई गयके उस गैरिज में आपका स्वागत है दोस्तों हम अभी अपना एमर्जेंसी अलेर्ट सिस्टम लगा रहे हैं हाँ ऐसा लगता है कोई मुसीबत में है चले उचले उठीलीटो ट्रक ये तो एरिक दी एक्सकवेटर है लगता ही चट्टान से टकरा गया है देखो इसका कैटरपिलर ट्रैक तूट गया है ओ ब्लू जानता हूं तुम्हें तूफान से डर लगता है पर तुम्हारी मदद चाहिए तुम हमारे लिए बहादुर बनोगे ओ मैं वहाँ पहुच नहीं पा रहा और मैं बड़ा होनी की बज़े से वहाँ नहीं जा पा रहा ओ ब्लू हमें इसे जल्दी ठीक करना होगा लगता है वो बांध चूटने वाला है ब्लू इतना चोटा है कि उसके अंदर फिच हो सकता है शापाश ब्लू तुम सच में बहुत बहादुर हो ओ नहीं ये बांध बस तूटने ही वाला है जल्दी करो ब्लू ओ शापाश ब्लू तुमने अपने डर का सामना किया और वो देखो एक रेंबो तो आज के लिए इतना ही दोस्तो बाई हेलो दोस्तो एरिक दी एक्सकवेटर आया है सर्विस के लिए हमें ये चेक कर रहा है कि वो अपने खुदाई के काम के लिए फिट है या नहीं कौन-कौन मदद करेगा हम् तो मैं चूज करता हूँ येलो मुझे पता है तुम्हें खेलना है लेकिन गैरेज के काम में भी तुम्हें उतना ही मज़ा आने वाला है सबसे पहले हम तुम्हारा एंजिन चेक करेंगे अरिक तो एंजिन को जोर से चालू करो तुम इससे बेतर कर सकते हो एरिक बढ़िया कैच येलो वक्त है तुम्हारे कैटरपिलर ट्रैक को चेक करने का ये सर्विसिंग का आखरी हिस्सा है एरिक देखते हैं तुम्हारे डिगर आम्स कैसे काम कर रहे हैं इनको ओइलिंग की ज़रूरत है येलो बहुत अच्छे एरिक तुम सर्विसिंग का टेस्ट पास कर गए हो और अब खोदने के लिए बिलकुल तयार हो तुम जा कर खेलोगे येलो मैंने कहा था ना काम में मज़ाएगा आप सबसे फिर मिलेंगे कुछ और मज़ेदार कामों के साथ यहां ग्यको उस गैरेज में ओ हेलो दोस्तो मैं और ब्लू बाहर जा रहे हैं गैरेज के लिए क्रिस्मस ट्री लेने ओ इई ये तो बॉबी तब बस है वो फस गया है होट चॉकलेट से गर्माट मिलेगी चिंता मत करो बॉबी हम तुम्हें जल्दी बाहर निकाल लेंगे कोई फाइदा नहीं हुक निकाल दो ब्लू कोई और तरकीब देखते हैं ओ नहीं अब तो तिली भी बर्फ में फस गया ओ नो ब्लू लगता है हम भी फस गये हैं यहाँ उदास मत हो ब्लू कोई तो हमारी मदद करेगा तब तक हमें यह हॉट चॉकलेट गर्म रखेगा उपस देखो हॉट चॉकलेट से यह बर्फ पिगल गई मेरे पास एक आइडिया है ही यह काम आया वही रुको बॉबी यो वेलकम बॉबी लेकिन अब हम इस गिरे हुए पेड़ का क्या करें आहा परफेक्ट मेरी क्रिस्मेस दोस्तो ओ, हेलो दोस्तो वो कीदा आइस्क्रीम ट्रक यहां रिपेरिंग के लिए आई है हमारा काम बस खत्म ही होने वाला है ठांक्स येलो क्या तुम स्क्रूड्राइवर ला सकते हो ध्यान से मेकैनिकल्स उस पाइप के अंदर बरफीली हवा है इससे रिक्टी अपने आइस्क्रीम फ्रीज करती है येलो उस बटन को मत छूना येलो बटन है येलो नान से आईग से बहाँ नान से इस आईगा बटन को मत बटन को मत बहाँ हुआ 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 हु थैंक्स मेकानिकल्स तुमने मुझे बचा लिया चलो अब चल के विक्की को ठीक करते हैं शुक्री आवी की बाई दोस्तों बहुत अच्छे मेकानिकल्स गैरिज को अच्छे से साफ और चमका देते हैं ओ लगता है कोई कस्टमर आया है ये तो ट्रक फैमिली है ममी ट्रक, ममी रिसाइकल और बेबी ट्रक जो शायद थोड़ा परिशान है हिलता हुआ दात इसमें घबराने की कोई बात नहीं बेबी ट्रक इसके निकलने के बाद तुमें से अपने सिराने रख देना और तुमें मिलेगा एक सोने का सिक्का ओ नहीं चीक आने से बेबी ट्रक का दात निकल गया ओ फिकर मत करो हम उसे ढूण लेंगे चलो चलो मेकैनिकल्स ओ यक सौरी ग्रीन ये तो दात नहीं है ध्यान से येलो ओ हमने सारा गैरिश ढूण लिया लेकिन कहीं भी बेबी ट्रक के दात का कुछ पता नहीं चला जरा एक मिरट रुको हमने एक जगा पर अभी नहीं ढूणडा है ब्लू के डेस्टर के अंदर येलो बेबी ट्रक अब घर जाओ और इसे तक्ये के सरहने रख लो और हम आपसे मिलेंगे और भी नए एडवेंचर्स के साथ संबल के संबल के साबधान मेकेनिकल्स हमें एक साथ करना है तेंक्स, ग्रीन ओ, ओ, डियर मेकेनिकल्स, तुम्हें अब इसकी मरमत खुद करनी होगी व, अव, तुम्हें एक्राइ प्रीन ग्रीन ठेंक्स ग्रीन मेकैनिकल्स तुम्हे एक साथ करना होगा अच्छा काम किया मेकैनिकल्स देखा एक छोटी सी टीम कैसे काम करती है बबी अब तुम ठीक हो नाइस कैज ग्रीन